Hello students, we are going to continue exercise 8.3, question number 7. Have a look. Maria invested rupees 8000 in a business. She would be paid interest at 5% per annum compounded annually. ये ध्यान रखिएगा, प्रिंसिपल अमाउंट 8000 है, rate 5% per annum compounded annually, annually compound किया जाता है। Find the amount credited against her name at the end of second year. सबसे पहले तो फर्स्ट पार्ट करते हैं, दो साल बाद कितनी अमाउंट होगी ये निकालना है। फॉर्मूला हमने किया हुआ है, राइट। अब यहाँ पर प्रिंसिपल वैल्यू कितनी है 8000, रेट कितना है 5, और कितने टाइम बाद, दो साल बाद, तो ऊपर आएगा 2, क्योंकि दो साल में दो बार कैलकुलेट होता है। यहाँ पर टी भी यूज हो जाता है, एन भी लिखा होता है। एन मतलब number of times the interest is calculated in the said period. यहाँ पर सेकेंड ईयर मतलब दो साल तक का टाइम दिया है, दो साल में दो बार ही काउंट होगा क्योंकि एनुअली कंपाउंड होता है, सालाना काउंट होता है। तो इसी को सॉल्व करना है, कोई बहुत मुश्किल कैलकुलेशन नहीं होगी। इसको 5 से अगर काट दें तो ये 20 बन जाएगा, और अंदर आप अगर एलसीएम ले लेंगे तो फाइनली सॉल्व करके 21/20 का स्क्वायर ये बनेगा जी। और इसको आगे सॉल्व करेंगे तो स्क्वायर है तो दो बार मल्टीप्लाई करेंगे, राइट। जीरोस काट दीजिए दो, और 2 के टेबल में 80 कटेगा 40 पे, फिर इसी 2 पे इसको काट दीजिए 20 पे, तो हमारे पास बनेगा 20 मल्टीप्लाई 21 मल्टीप्लाई 21, 21 का स्क्वायर 441 होता है जी, तो 441, फिर इसको मल्टीप्लाई करेंगे, देखिए जी ये आंसर होगा। दैट मीन्स अगर 8000 इन्वेस्ट करते हैं, दो साल बाद 8820 रुपीज़ उसको मिलेंगे अगर 5% per annum interest पे पेमेंट होती है तो, राइट। तो आई होप कि फर्स्ट पार्ट आपको समझ आया होगा। चलिए सेकंड पार्ट स्टार्ट करते हैं, interest for the third year. अब देखो सेकंड ईयर के बाद जो अमाउंट आई थी ना, वो आगे के लिए क्या हो गई है, वो प्रिंसिपल अमाउंट हो जाएगी। अब जो principal amount for third year Third year के लिए प्रिंसिपल कितना हो गया मेरे पास, डबल एट टू जीरो। अब सिर्फ इंटरेस्ट निकालना है। अब इंटरेस्ट निकालना है तो आप सिंपल फॉर्मूले से निकाल सकते हैं, P into R into T upon hundred, simple interest. Principal है डबल एट टू जीरो, रेट दे रखा है फाइव परसेंट और टाइम एक साल। third year के लिए बोला है ना, third year मतलब तीसरा साल, तीसरा साल हो है तो एक साल ही ना, तो एक साल का इंटरेस्ट लेना है, इसलिए टी वन लिया हमने, डिवाइडिंग बाय हंड्रेड। अब इसको सॉल्व करना है तो देखते हैं, पहले तो फाइव से नीचे काट देंगे तो ट्वेंटी, ज़ीरो से इसको काट दीजिए। अब एट एटी टू ऊपर बचा मेरे पास और नीचे बचा टू, इसको काट देंगे तो फोर फोर्टी वन, यानी कि third year के लिए कितना इंटरेस्ट होगा, four hundred forty one rupees. I hope कि ये क्वेश्चन आपको समझ आया होगा। आगे हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में कंटिन्यू करेंगे। Thank you so much.